बिहार लोक सेवा आयोग की तैयारी कर रहे समस्त अभ्यर्थियों का मैं आलोक कुमार दृष्टि टीम की तरफ से हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। फ्रेंड्स, आज की क्लास में सिक्सटी फोर्थ बीपीएससी सामान्य अध्ययन मुख्य परीक्षा में पूछे गए एक प्रश्न का विश्लेषण मैं आपके समक्ष प्रस्तुत करने जा रहा हूं। बड़ा ही शानदार प्रश्न है और इस प्रश्न को जब पूछा गया था तो इस पर काफी विवाद भी हुए थे और विवाद के साथ साथ बवाल भी हुए थे। तो आप यह जानना चाह रहे होंगे कि आखिर यह प्रश्न क्या था। तो राज्यपाल से संबंधित प्रश्न पूछा गया था जिसमें लास्ट में यह पूछ लिया गया था कि क्या राज्यपाल कठपुतली है। इस शब्द पर ही, कठपुतली शब्द पर ही बहुत चर्चा परिचर्चा हुई थी। न्यूज़पेपर में भी काफी कुछ लिखने सुनने को आप लोगों को भी मिला होगा। इसी प्रश्न का विश्लेषण आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूं और बीपीएससी राज्यपाल टॉपिक से लगातार प्रश्न पूछता रहता है, तो यह हमारे लिए अत्यंत ही आवश्यक है कि हम राज्यपाल की भूमिका के संबंध में अपने संतुलित दृष्टिकोण का विकास करें, विश्लेषण का विकास करें, एक नई तरह से सोचें, परंपरागत तरीके से नहीं, बिल्कुल नई तरीके से, नवीन दिशा में हमें सोचना है। राष्ट्रपति से भी यदि कोई प्रश्न पूछा गया है तो राष्ट्रपति के संदर्भ में भी अगर आपको याद होगा सिक्सटी सिक्स्थ बीपीएससी में राष्ट्रपति से संबंधित प्रश्न पूछा गया था और राष्ट्रपति की भूमिका के वर्णन और विश्लेषण के अंतर्गत मैंने ये कहा था कि सामान्य तौर पर राष्ट्रपति के संबंध में भी, राष्ट्रपति की भूमिका के संबंध में भी जो परंपरागत दृष्टिकोण है वह वर्तमान में परिवर्तित हो रहा है। राष्ट्रपति की कुछ नवीन और सकारात्मक भूमिका स्थापित हो रही है। कई बार इसे ही राष्ट्रपति सक्रियतावाद भी कह दिया जाता है, प्रेसिडेंशियल एक्टिविज्म। हालांकि यह मूल्यांकन की विषय वस्तु है कि भारत का राष्ट्रपति कितना सक्रिय है और कितना सक्रिय नहीं है। और कई बार यह व्यक्ति विशेष के व्यक्तित्व, भूमिका, उसकी सक्रियता पर भी निर्भर करता है।
कि पद में जो शक्तियाँ विद्यमान हैं, संवैधानिक रूप में ही सही, यदि उस संवैधानिक भूमिका को ही बहुत अच्छे तरीके से निभाया जाए तो राष्ट्रपति की भूमिका सकारात्मक है। राष्ट्रपति उन्हीं शक्तियों का प्रयोग करते हुए संसदीय शासन की पद्धति के अंतर्गत अपनी भूमिका को एक नवीन दिशा दे सकता है। और ठीक राज्यपाल के संदर्भ में भी जो परंपरागत दृष्टिकोण है कि राज्यपाल कठपुतली है, या जैसे राष्ट्रपति के लिए हम लोग कहते थे कि राष्ट्रपति रबर स्टाम्प है, अर्थात नाम मात्र की कार्यपालिका, औपचारिक कार्यपालिका। तो संसदीय शासन की व्यवस्था की यह एक महत्वपूर्ण विशेषता है कि यहां कार्यपालिका दो प्रकार का होता है, एक औपचारिक तो दूसरा वास्तविक। राष्ट्रपति और राज्यपाल औपचारिक कार्यपालिका अर्थात नाम मात्र की कार्यपालिका के संवैधानिक प्रधान है और यह संसदीय शासन की व्यवस्था के अंतर्गत ही है। इसलिए ऐसे प्रश्न या ऐसे दृष्टिकोण जिसके अंतर्गत यह मानकर राष्ट्रपति और राज्यपाल की भूमिका का विश्लेषण किया जाता था कि वह नाम मात्र का है, वह औपचारिक है, लेकिन व्यवहार में ऐसा नहीं है और विशेषकर राज्यपाल के संदर्भ में तो बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि राष्ट्रपति के लिए हम यह नहीं कह सकते कि राष्ट्रपति के पास संवैधानिक स्वविवेक की शक्तियाँ हैं, और यदि हैं भी तो उसका स्कोप अर्थात उसका क्षेत्र इतना सीमित है कि राष्ट्रपति कुछ कर ही नहीं सकता है। लेकिन राज्यपाल के संदर्भ में ऐसा नहीं है, क्योंकि संविधान स्वयं राज्यपाल के स्वविवेक की शक्तियों का वर्णन करता है और व्यापक रूप में करता है। इसलिए जब हम राज्यपाल की भूमिका पर बातचीत करते हैं तो हमें नवीन दृष्टिकोण से उसका विश्लेषण करना चाहिए। जब हम राष्ट्रपति की भूमिका की बात करते हैं तो हमें नवीन दृष्टिकोण से उसका विश्लेषण करना चाहिए।
आइए हम लोग सबसे पहले चौसठवीं बीपीएससी में पूछे गए उस प्रश्न को आपके समक्ष प्रस्तुत करते हैं, पुनः उसके उत्तर प्रारूप पर हम लोग चर्चा परिचर्चा करेंगे। प्रश्न आपके सामने ये है, भारत में राज्य की राजनीति में, देखिए एक एक वर्ड को, जो की वर्ड है उसको अंडरलाइन करना है आप, और इसके माध्यम से ही आप प्रश्न की मांग को बेहतर तरीके से समझ सकते हैं, और प्रश्न की मांग को जब आप बेहतर तरीके से समझेंगे तभी आप उसका टू द पॉइंट एनालिसिस कर पाएंगे। तो कह रहा है कि भारत में राज्य की राजनीति में राज्यपाल की भूमिका का आलोचनात्मक परीक्षण करना है। कई बार लोग यह कहते हैं कि प्रश्न के अंत में चर्चा कीजिए, विश्लेषण कीजिए या परिचर्चा कीजिए या मूल्यांकन कीजिए या परीक्षण कीजिए या आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए, इसका कोई विशेष अर्थ नहीं होता। लेकिन मैं इस दृष्टिकोण से सहमत नहीं हूं। इसे हम लोग टेल वर्ड्स कहते हैं या पुच्छ शब्द कहते हैं। प्रश्न में एक पुच्छ शब्द है, टेल वर्ड्स है। कई बार पुछल्ले शब्द भी इसके लिए यूज किया जाता है। तो चर्चा कीजिए अगर लिखा है तो लिखने की दिशा अलग होगी, भाषा अलग होगी। आलोचनात्मक परीक्षण करना है, परीक्षण का मतलब है जांच करना, और वो भी आलोचनात्मक, तो उसकी दिशा अलग होगी, विश्लेषण की दिशा अलग होगी, चर्चा की दिशा अलग होगी और टिप्पणी कीजिए की दिशा अलग होगी। इसलिए जो अंतिम में कुछ शब्द होते हैं वो उत्तर लेखन की भाषात्मक दिशा का निर्धारण करते हैं, इसलिए उस पर बल देना चाहिए। कंटेंट वही है लेकिन लिखने का तरीका अलग होता है, प्रस्तुतिकरण की शैली या अंदाज ए बयां बदल जाता है।
विशेष रूप से बिहार के संदर्भ में। भारत में राज्य की राजनीति में राज्यपाल की भूमिका का आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए, विशेष रूप से बिहार के संदर्भ में। यह जो कई बार इंडियन पॉलिटी में बिहार के विशेष संदर्भ में राज्यपाल की भूमिका या राज्यपाल के कार्यों या राज्यपाल की शक्तियों का परीक्षण कीजिए, ये जो विशेष संदर्भ लगाता है यह भी छात्रों को डराने का एक प्रयास है, क्योंकि भारत में किसी भी राज्य में राज्यपाल के पद में जो संवैधानिक शक्तियां हैं, उसके कार्य, उसकी भूमिका, वो एक समान ही होते हैं। हां, बिहार के कुछ राज्यपाल के संदर्भ में यदि हम चर्चा करें तो एक दो नाम जो है वो ध्यान में रखना है, बाकी विशेष इस पर बल नहीं देना। क्या वह केवल एक कठपुतली है? अब एक प्रश्न फिर पूछ दिया, मतलब इन सब का विश्लेषण करते हुए आपको यह विचार करना है कि क्या वह केवल एक कठपुतली है। अब देखिए उत्तर की संरचना क्या होगी, इस पर हम चर्चा करते हैं। तो स्वाभाविक सी बात है कि सबसे पहले हम एक भूमिका लिखेंगे, और चाहे राज्यपाल से प्रश्न पूछा जाए या राष्ट्रपति से प्रश्न पूछा जाए, भूमिका लगभग तय है, क्योंकि सबसे पहले हमें यह स्पष्ट करना है कि संसदीय शासन व्यवस्था के अंतर्गत राष्ट्रपति और राज्यपाल की ये स्थिति, संवैधानिक स्थिति स्थापित की गई है, क्योंकि उस संवैधानिक स्थिति के अनुरूप ही उसकी भूमिका है। Point to be noted my lord. किसी भी पद की जो संवैधानिक स्थिति है उसी से उसकी भूमिका का निर्धारण होगा और उसकी भूमिका का आलोचनात्मक परीक्षण भी हमें करना है। तो मेन फोकस यहां पर मेरे प्यारे साथियों राज्यपाल की भूमिका पर देना है और उसके आलोचनात्मक परीक्षण पर। देखिए मैंने अलग कलर से इसको क्यों राउंड किया, क्योंकि जो हमें भारत में राज्य की राजनीति में हमें मुख्य लिखना क्या है तो राज्यपाल की भूमिका लिखना है। और भूमिका कैसे लिखना है तो उसका आलोचनात्मक परीक्षण करना है। मतलब आलोचना भी करनी है और उसका परीक्षण करना है, अर्थात जांच करनी है कि जो आलोचना आपने किया उसमें कितना सत्य का अंश है, कितना असत्य का अंश है। तो एक निष्कर्ष भी जरूर से जरूर लिखेंगे। और तब और बिहार के विशेष संदर्भ में भी चर्चा करनी है। और तब लास्ट में हमें यह भी निर्धारित करना है कि क्या राज्यपाल की जो यह भूमिका है राज्य की राजनीति में, क्या वह एक कठपुतली के रूप में तो नहीं है। कठपुतली का मतलब मेयर पपेट, अर्थात नाम मात्र का तो नहीं है, औपचारिक तो नहीं है, अलंकारिक तो नहीं है, सजावटी तो नहीं है। समझना मेरी बात को। तो इस तरीके से हम सबसे पहले जब भूमिका लिखेंगे तो राज्यपाल या राष्ट्रपति के संबंध में, खास करके भूमिका के संबंध में यदि कोई प्रश्न आता है तो हमारी शुरुआत संसदीय लोकतंत्र से हो, क्योंकि संसदीय लोकतंत्र में राज्यपाल की एक विशेष भूमिका है। संसदीय लोकतंत्र की पद्धति, कार्यप्रणाली, संरचना के अनुरूप राष्ट्रपति और राज्यपाल की एक विशेष भूमिका डिजाइन की गई, व्यवस्थित की गई है, संरचित की गई है। इसे समझना है। तो भूमिका कैसे लिखेंगे? तो संसदीय शासन के आधार पर। अब मुख्य बात क्या लिखनी है? राज्य की राजनीति में, राजनीति में राज्यपाल की भूमिका, यह मुख्य प्रश्न है। और बहुत अच्छी बात यह है कि राज्य की राजनीति में राज्यपाल की भूमिका का आलोचनात्मक परीक्षण करते हुए हमें यह भी निर्धारित करना है, अर्थात राज्यपाल की भूमिका का हमें आलोचनात्मक परीक्षण भी करना है। पहले भूमिका बतलाएँगे और फिर उसका आलोचनात्मक परीक्षण भी करेंगे बिहार के विशेष संदर्भ में। हालाँकि यह सिर्फ आपको कंफ्यूज करने के लिए ही है। बिहार के एक दो जो राज्यपाल हैं जिनका थोड़ा विवादित फैसला रहा है, विशेषकर बूटा सिंह के फैसले पर सर्वोच्च न्यायालय का निर्णय भी था नीतीश कुमार जी के ही संदर्भ में, तो उसी की चर्चा करते हुए आलोचनात्मक परीक्षण कर देना है बिहार के विशेष संदर्भ में। और प्रश्न की मुख्य मांग में ही राज्यपाल की भूमिका और उसका आलोचनात्मक परीक्षण करते हुए ही हमें एक अन्य प्रश्न का उत्तर भी देना है। क्या राज्यपाल की भूमिका, मतलब यही जो भूमिका है, क्या वह कठपुतली के समान है? मतलब प्रश्न मैं पूछ रहा हूँ, इसका उत्तर आपको देना है, मतलब अपने विश्लेषण के माध्यम से। यह मुख्य भाग है प्रश्न का और लास्ट में निष्कर्ष है, क्योंकि आलोचनात्मक परीक्षण वाले प्रश्न में निष्कर्ष अवश्यंभावी रूप में देना चाहिए, क्योंकि आलोचनात्मक परीक्षण करने के लिए बोल रहा है, इसलिए साधारण एंडिंग नहीं होना चाहिए। आपने जो वर्णन और विश्लेषण किया है, आपने जो भूमिका का, भूमिका की आलोचना की है, उसकी सत्यता असत्यता की जाँच करके उसके, उसका परिणाम, उसका निष्कर्ष आप जरूर से जरूर बतलाएँगे और स्वाभाविक रूप में उसका एक संतुलित निष्कर्ष आपके द्वारा स्थापित होना चाहिए। यही है पूरा का पूरा प्रश्न। अब मैं आपको हिंट देता हूँ कि भूमिका थोड़ा डिटेल में आते हैं। सबसे पहले हम भूमिका लिखेंगे, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। उत्तर की शुरुआत हम भूमिका से करेंगे। पहला पॉइंट हमारा यहीं से शुरू होगा। मैं सिर्फ चर्चा करूँगा, आप सभी लोग अपने अपने शब्दों में इसका लेखन कर सकते हैं। कैसे? तो देखिए, भूमिका के अंतर्गत जैसा कि मैंने पहले भी आपको हिंट किया था कि हमें संसदीय शासन को लिखना है। तो देखिए, संसदीय शासन की मुख्य विशेषता दोहरी कार्यपालिका है, अर्थात संसदीय शासन वाले देशों में कार्यपालिका दो प्रकार की होती है। एक को हम औपचारिक कार्यपालिका कहते हैं तो दूसरे को हम वास्तविक कार्यपालिका कहते हैं। राज्य के स्तर पर औपचारिक कार्यपालिका राज्यपाल है, अर्थात संवैधानिक रूप में संवैधानिक रूप में कार्यपालिका की समस्त शक्तियां राज्यपाल में निहित है, जबकि वास्तविक कार्यपालिका काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है, अर्थात मंत्री परिषद है, headed by chief minister state में, और सेंटर में अगर हम बात करेंगे तो प्राइम मिनिस्टर है। तो council of minister headed by chief minister, मंत्री परिषद जिसकी अध्यक्षता मुख्यमंत्री करता है। कहते हैं कि यह जो मुख्यमंत्री है यह सरकार का प्रधान है। ध्यान देना, यह सरकार का प्रधान है और यह संवैधानिक प्रधान है, कॉन्स्टिट्यूशनल हेड है, और वह सरकार का प्रधान है, अर्थात हेड ऑफ द गवर्नमेंट है यह। और हम सभी लोग जानते हैं कि मंत्री परिषद जिसकी अध्यक्षता मुख्यमंत्री करता है वह सीधे जनता के द्वारा निर्वाचित होता है। इसलिए स्वाभाविक रूप में लोकतांत्रिक आदर्शों, मूल्यों और सिद्धांतों के अनुसार उसका चयन चूँकि जनता के द्वारा होता है और जनता के बहुमत के द्वारा होता है, इसलिए वास्तविक शक्तियों का प्रयोग कौन करता है? तो मंत्रिपरिषद, जिसकी अध्यक्षता मुख्यमंत्री करता है। इसलिए राज्यपाल की जो संवैधानिक शक्तियाँ हैं, राज्यपाल इन शक्तियों का प्रयोग इसकी सलाह पर करता है, इसके परामर्श पर करता है। My dear aspirant, यहां एक बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है। राष्ट्रपति के संदर्भ में भी ठीक यही बात है, राज्य की सरकार के संदर्भ में भी ठीक यही बात है, लेकिन एक पॉइंट यहां पर डिफरेंट है। राज्यपाल के संदर्भ में तो है, लेकिन राष्ट्रपति के संदर्भ में नहीं है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 163 यह स्पष्टतः कहता है कि परंतु सामान्य तौर पर राज्यपाल अपनी संवैधानिक शक्तियों का प्रयोग मंत्रिपरिषद जिसकी अध्यक्षता मुख्यमंत्री करता है उसके परामर्श पर ही करेगा, लेकिन उन मामलों को छोड़कर जिन मामलों में संविधान राज्यपाल को स्वविवेक से निर्णय करने की शक्ति देता है। पॉइंट टू बी नोटेड। अर्थात आर्टिकल 163 स्वविवेक का अधिकार राज्यपाल को प्रदान करता है। और कई बार जैसे ये प्रश्न पूछ लिया जाए, राष्ट्रपति की तुलना में राज्यपाल का पद कहीं अधिक शक्तिशाली है, वर्णन कीजिए या चर्चा कीजिए या विश्लेषण कीजिए या टिप्पणी कीजिए, तो उसका एक सबसे बड़ा आधार यही है आर्टिकल 163, जो राज्यपाल के स्वविवेक की शक्तियों या स्वविवेक के अधिकार का वर्णन करता है। क्योंकि भारतीय संविधान का कोई भी अनुच्छेद या आर्टिकल राष्ट्रपति के संदर्भ में स्वविवेक की शक्ति की चर्चा नहीं करता है। ध्यान रखना इस बात। यह राज्यपाल के पद को राष्ट्रपति से थोड़ा भिन्न भी बनाता है और राज्यपाल राष्ट्रपति की तुलना में राज्यपाल की जो शक्तियाँ हैं और उसकी जो भूमिका है उसे एक विशेष दिशा भी देता है।
तो संसदीय शासन की पद्धति के अंतर्गत सामान्य तौर से जो मान्यता है वो बतलाना है, लेकिन आर्टिकल 163 का जिक्र करते हुए जो भूमिका को विशेष दिशा दी गई है उसे भी स्पष्ट कर देना है अपने इंट्रोडक्शन। मेरी बात स्पष्ट है? इसके बाद सेकंड पॉइंट में आएंगे और सेकंड पॉइंट में राज्य की राजनीति में राज्यपाल की भूमिका, जो प्रश्न की मुख्य मांग है, उसके अनुरूप आप लिखें। इस संबंध में क्या-क्या पॉइंट हो सकता है हमारे पास? हम लोग पॉइंट्स को लैक कर जाते हैं, एक ही पॉइंट्स के आधार पर हम लोग लिखते रहते हैं। आज मैं आपको यह भी बतलाऊंगा कि राज्यपाल की भूमिका के वर्णन और विश्लेषण के क्रम में सारे पॉइंट्स को कवर करने की जरूरत है। आलोचनात्मक परीक्षण हम बाद में करेंगे। तो यहां पर राज्यपाल की जो भूमिका है वो सबसे पहले एक संवैधानिक भूमिका है, समझना मेरी बात, चूंकि वह राज्य की कार्यपालिका का संवैधानिक प्रधान है, तो राज्य की कार्यपालिका के संवैधानिक प्रमुख के रूप में उसकी एक संवैधानिक भूमिका है। पहली बात। दूसरी बात, संवैधानिक प्रधान के रूप में वह राज्य की राजनीति में संविधान के अभिरक्षक की भूमिका को भी निभाता है। क्योंकि वह संवैधानिक प्रधान है राज्य का, तो संवैधानिक भूमिका संविधान के अभिरक्षक के रूप में भी उसकी भूमिका को स्थापित करता है, संविधान के अभिरक्षक के रूप में। तीसरी बात, अनुच्छेद 200 के अंतर्गत वह राज्य विधायिका का अंग भी है। तो राज्य विधायिका के अंग के रूप में राज्यपाल की भूमिका, राज्य विधायिका के सत्र को आहूत करना, सत्रावसान करना, विधानसभा का विघटन करना, धन विधेयक या वित्त विधेयक प्रथम प्रकार जैसे विधेयकों को प्रस्तुत करने की अनुमति प्रदान करना। तो राज्य विधायिका या विधानमंडल के अंग के रूप में, अंग के रूप में राज्यपाल की भूमिका, मतलब राज्यपाल की विधायी भूमिका। इस विधायी भूमिका को उठाएंगे यहां पर। इसके अलावे अब आइए, चूंकि राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा केंद्र सरकार के परामर्श पर किया जाता है, इसलिए कई बार उसे राज्य में केंद्र सरकार के प्रतिनिधि या एजेंट के रूप में भी देखा जाता है। हालांकि सर्वोच्च न्यायालय ने हरगोविंद रघुकुल तिलक केस में स्पष्टतः यह कहा है कि राज्यपाल संवैधानिक प्रधान के रूप में है और वह किसी भी रूप में केंद्र सरकार की अधीनस्थ पद के रूप में नहीं है, एजेंट या प्रतिनिधि के रूप में नहीं है। लेकिन व्यवहारिक रूप में चूंकि राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा केंद्र सरकार के परामर्श पर किया जाता है, इसलिए वह केंद्र सरकार के प्रतिनिधि के रूप में भी राज्य में भूमिका निभाता है। तो केंद्र सरकार के प्रतिनिधि के रूप में आप कहेंगे कि क्या भूमिका निभाता है प्रतिनिधि के रूप में, तो वह केंद्र और राज्य के बीच एक कड़ी का काम करता है। केंद्र व राज्य के बीच एक कड़ी का काम करता है।
और इस रूप में वह संघीय शासन व्यवस्था में संघीय संतुलन, संघीय समन्वय, संघीय सामंजस्य को स्थापित करने में विशेष भूमिका निभाता है। तो इस रूप में जो उसकी भूमिका है वह संघीय समन्वय, संतुलन व सामंजस्य को स्थापित करने में भूमिका निभाता है। ये मैं कहना चाहता हूं। मैं थोड़ा सा साइड हो जा रहा हूं, आप इसको देख सकते हैं, नोट कर सकते हैं। अगले स्लाइड पर चलते हैं, भूमिका को आगे बढ़ाते हैं। ये सब पॉइंट्स आप लिख नहीं पाते हैं, ये बातें आप कह नहीं पाते हैं। इसके अलावे भी देखिए, कुछ राज्यों के राज्यपाल को अनुच्छेद 371 के विभिन्न प्रावधानों के अंतर्गत विशेष क्षेत्रों के विकास की भूमिका दी गई है। जैसे महाराष्ट्र में विदर्भ का विकास, गुजरात के सौराष्ट्र में सौराष्ट्र और कच्छ का विकास, राज्यपाल का एक विशेष विकासवादी भूमिका है। इसी तरह से असम, नागालैंड में शांति व्यवस्था या कानून व्यवस्था को स्थापित करने में राज्यपाल की विशेष भूमिका है। सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश में राज्य के सामाजिक आर्थिक विकास में राज्यपाल की विशेष भूमिका है, उसे स्पष्ट कीजिए।
इसके अतिरिक्त भारतीय संविधान का सातवां संशोधन यह कहता है कि एक ही व्यक्ति को दो या दो से अधिक राज्यों में राज्यपाल नियुक्त किया जा सकता है या किसी केंद्र शासित क्षेत्र में प्रशासक के रूप में या उपराज्यपाल के रूप में या, या लेफ्टिनेंट गवर्नर के रूप में नियुक्त किया जा सकता है। तो स्वाभाविक रूप से एक बात को समझिए कि एक राज्य का राज्यपाल दूसरे राज्य का राज्यपाल भी हो सकता है, किसी केंद्र शासित प्रदेश में वह उपराज्यपाल की भूमिका में भी हो सकता है। तो वहां पर जो वह निर्णय करेगा स्वाभाविक रूप से यहां के मंत्रिमंडल के सलाह की आवश्यकता उसको नहीं। तो जब राज्यपाल किसी दूसरे राज्य के राज्यपाल या किसी केंद्र शासित प्रदेश के प्रशासक या उपराज्यपाल की भूमिका को निभाता है, तब भी वह मंत्रिपरिषद से, मंत्रिपरिषद की सलाह से बंधा हुआ नहीं। इस बात को भी लिखिए, विशेषकर अनुच्छेद 239 के अंतर्गत राज्यपाल की भूमिका केंद्र शासित प्रदेशों के प्रदेशों के उपराज्यपाल या प्रशासक के रूप में। एक और बात, पांचवी व छठवीं अनुसूची के अंतर्गत अनुसूची के अंतर्गत जनजातीय या अनुसूचित क्षेत्रों के प्रशासन में, विकास में राज्यपाल की भूमिका। ये तो थोड़ा भूमिका को एक नवीन दिशा में वर्णित और विश्लेषण करने की आवश्यकता पर मैं आपके ध्यान को आकृष्ट कर रहा था, क्योंकि पॉइंट्स लैक होता है, आप सारे पॉइंट्स को कवर नहीं कर पाते हैं और फिर ये शिकायत भी करते हैं कि सर मार्क्स नहीं आया। इसलिए अब यहां से आते हैं, पहले जो भूमिका हमने स्पष्ट किया थोड़ा उससे एक चीज को जोड़ना है। राज्यपाल की एक संवैधानिक भूमिका है। पॉइंट नंबर एक को देखिए जरा, ये वाला, और फिर पॉइंट नंबर तीन को देखिए या चार को देखिए, ये एक और ये चार नंबर का जो पॉइंट दिया है भूमिका के अंतर्गत, ये दोनों आपस में टकराता है और इससे विवाद की स्थिति उत्पन्न होती है। कैसे? एक तरफ तो राज्यपाल राज्य की राजनीति में कार्यपालिका के संवैधानिक प्रधान के रूप में उसे विभिन्न प्रकार की संवैधा संवैधानिक शक्तियां मिली हुई है। दूसरा, वह केंद्र सरकार के प्रतिनिधि के रूप में राष्ट्रपति के द्वारा केंद्र सरकार के परामर्श से नियुक्त किया जाता है। तो स्वाभाविक रूप से राज्यपाल के कार्यकाल पर राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत का सिद्धांत लागू होता है, अर्थात राष्ट्रपति के प्रसाद पर ही, अर्थात राष्ट्रपति की इच्छा पर ही राज्यपाल कितने भी काल तक, अर्थात पांच साल से कम समय तक भी या पांच साल से अधिक समय पर भी, वह अपने पद पर कार्य कर सकता है। और राष्ट्रपति की इच्छा का मतलब है केंद्र सरकार की इच्छा। इसलिए राज्यपाल अपनी संवैधानिक शक्तियों का प्रयोग केंद्र सरकार के राजनीतिक हितों को पूरा करने के लिए करने लगता है। और जब ये दोनों टकराता है तो इससे विवाद की स्थिति जन्म लेती है। और यही जो विवाद है, इसी के आधार पर राज्यपाल की भूमिका की आलोचना की जाती है। अनुच्छेद 356 के प्रयोग, अर्थात राज्य में राष्ट्रपति के शासन को लगाए जाने, उद्घोषित किए जाने के संदर्भ में राज्यपाल की भूमिका की आलोचना की गई है। अर्थात संविधान उन मामलों में, जिन मामलों में राज्यपाल को स्वविवेक से कार्य करने की छूट देता है, अनुच्छेद 200 के अंतर्गत राज्य के विधेयकों को आरक्षित करने के संदर्भ में, अनुच्छेद 356 के अंतर्गत राज्य में राष्ट्रपति शासन लगाने की अनुशंसा करने के संदर्भ में, जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन के संदर्भ में, विभिन्न मामलों में अनुच्छेद 371 के अंतर्गत जो राज्यपाल की भूमिका है, विशेष भूमिका है, उसके अंतर्गत जब वह अपने स्वविवेक की शक्ति का इस्तेमाल करता है तो अधिकांशतः वह केंद्र सरकार के प्रतिनिधि के रूप में कार्य करता है, ना कि संवैधानिक प्रमुख की अपनी भूमिका का निर्वहन करता है। और यही कारण है कि विभिन्न राज्य राज्यपाल की भूमिका की आलोचना करते हैं जब राज्यपाल के द्वारा अपनी संवैधानिक शक्तियों का प्रयोग केंद्र सरकार के राजनीतिक हितों को पूरा करने के लिए किया जाता है। इस तरह से आलोचनात्मक परीक्षण करना है, मतलब आलोचना करनी है। और जहां तक बात रही कि क्या राज्यपाल सिर्फ कठपुतली के रूप में है, तो यदि सिर्फ संवैधानिक भूमिका होती राष्ट्रपति के समान तो उसे कठपुतली माना जा सकता था। ये जो विभिन्न भूमिकाएं हमने समझा है, ये भूमिकाएं बतलाता है कि राज्यपाल का पद कठपुतली के समान नहीं है, क्योंकि स्वयं संविधान का अनुच्छेद 163, अनुच्छेद 200, अनुच्छेद 356, अनुच्छेद 371, अनुच्छेद 239 के अंतर्गत राज्यपाल अपनी विभिन्न संवैधानिक शक्तियों का प्रयोग अपने स्वविवेक से भी करता है।
साथ ही साथ राष्ट्रपति के समान राज्यपाल को भी कुछ परिस्थितिगत स्वविवेक का अधिकार दिया गया है। उन अधिकारों का प्रयोग करते हुए भी अधिकांशतया राज्यपाल केंद्र सरकार के राजनीतिक हितों को पूरा करने के लिए जब कार्य करता हुआ प्रतीत होता है तो राज्य की राजनीति में राज्यपाल की भूमिका के संबंध में विवाद और आलोचनाएँ उत्पन्न होती हैं। बिहार के विशेष संदर्भ में जैसा कि मैंने हिंट दिया था कि जब 2005 में नीतीश जी की सरकार बनी थी, तब बिहार के राज्यपाल बूटा सिंह की जो भूमिका थी, जिसकी आलोचना बाद में सर्वोच्च न्यायालय ने भी की, जो यह बतलाता है कि राज्यपाल ने अपनी संवैधानिक शक्तियों का प्रयोग केंद्र सरकार के प्रतिनिधि के रूप में केंद्र सरकार के राजनीतिक हितों को पूरा करने के लिए किया, न कि संवैधानिक शक्तियों का प्रयोग संवैधानिक भूमिका के रूप में किया। जो संविधान ने भूमिका तय की थी उसके अंतर्गत संवैधानिक भूमिका नहीं थी, बल्कि राज्यपाल की राजनीतिक भूमिका थी। तो कुछ उदाहरण देकर के उसको स्पष्ट करना है। निष्कर्ष के रूप में तुलनात्मक निष्कर्ष हमें देना है। तो लास्ट पॉइंट हमारा होगा निष्कर्ष, अर्थात सामान्य तौर पर राज्य में राज्यपाल की भूमिका की तुलना राष्ट्रपति से की जाती है, लेकिन जहाँ राष्ट्रपति के पास संवैधानिक स्वविवेक की शक्तियों का अभाव है, वहीं राज्यपाल के संदर्भ में कई संवैधानिक स्वविवेक के अधिकार विद्यमान है या शक्तियाँ विद्यमान है। राज्यपाल उन शक्तियों का प्रयोग करते हुए कठपुतली के रूप में नहीं है, बल्कि वह विभिन्न प्रकार की भूमिकाओं को निभाता है। कई बार तो वह वास्तविक सरकार को संसदीय लोकतंत्र के अंतर्गत जो वास्तविक कार्यपालिका है उसकी भूमिका ग्रहण कर लेता है अपने संवैधानिक स्वविवेक की भूमिका के अंतर्गत।
इसलिए उसे मात्र कठपुतली समझना भूल होगी। साथ ही साथ उसकी जो विविध भूमिका है, विकासवादी भूमिका है, जनजातीय क्षेत्र के प्रशासन में जो भूमिका है, उसको भी स्पष्ट करते हुए निष्कर्ष को संतुलित करना है आपको। आज की चर्चा परिचर्चा को यहीं तक सीमित रखेंगे। मुझे पूरा विश्वास है कि इस प्रश्न के उत्तर लेखन में आपको समस्याएं नहीं होंगी। जो नवीन दिशा थी उसको समझाने पर और उसको स्पष्ट करने पर मैंने बल दिया, न कि रटे रटाए शब्दों में सिर्फ प्रश्न का उत्तर लिखने की तरफ। उत्तर में उत्कृष्ट अंक, उत्कृष्ट चर्चा परिचर्चा और उसके उत्कृष्ट प्रस्तुतिकरण से आती है, और यही एक मार्ग है जिसके माध्यम से हम सर्वोच्च अंक की प्राप्ति को सुनिश्चित कर सकते हैं। मेरी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। पुनः एक अन्य प्रश्न के विश्लेषण के साथ मैं आपके समक्ष प्रस्तुत होऊंगा। आप सभी छात्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.